नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति मई के अंत तक, cm Hemant. झारखंड में मई के अंत तक पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। वहीं इस साल के आखिरी तक चौबीस हजार अन्य शिक्षकों की बहाली कर ली जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को यह घोषणा की है। मौका था राज्य के अस्सी उत्कृष्ट विद्यालयों के उद्घाटन समारोह का। मुख्यमंत्री ने सभी जिलों में स्थित अस्सी उत्कृष्ट विद्यालयों का शुभारंभ किया है। बता दें, Ranchi के उत्कृष्ट विद्यालय ठाकुर विश्वनाथ सहदेव उच्च विद्यालय जगन्नाथपुर में आयोजित राज्य स्तरीय समारोह के साथ इन स्कूलों की नई क्लास में नामांकन की प्रक्रिया की भी शुरुआत कर दी गई। इन स्कूलों को सीबीएसई की मान्यता मिल गई है और अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई होगी। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य के स्कूलों में शिक्षकों की कमी है। कई अड़चने, कई बाधाओं की वजह से शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हो पाई, लेकिन इस समस्या का समाधान निकाला जा चुका है। इस माह के अंत तक लगभग पच्चीस हजार शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि स्कूलों के संचालन के लिए स्कूल के अंदर एक प्रबंधन समिति है। उन सभी से आग्रह है कि वे भी उत्कृष्ट विद्यालयों में बेहतर शिक्षा के लिए अहम भूमिका निभाएं, ताकि स्कूलों का संचालन बेहतर ढंग से किया जा सके। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने 6 मई को बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवात की आशंका जताई है। बताया जा रहा है कि दक्षिणी पूर्व बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवाती हवा का एक क्षेत्र विकसित हो रहा है। चक्रवाती हवाओं का असर झारखंड समेत आसपास के राज्यों पर भी पड़ने की संभावना है। इससे अगले 48 घंटों में झारखंड के जिलों में कहीं-कहीं कम दबाव का क्षेत्र बन सकता है। इसे लेकर मौसम विभाग ने आने वाले पाँच दिनों के लिए अलर्ट भी जारी किया है। विभाग के मुताबिक अगले दो दिनों तक तेज हवाओं के साथ हल्के से हल्के बारिश हो सकती है। ऐसे में झारखंड के मौसम का मिजाज बदल रहा है। मंगलवार को भी दिन भर राजधानी Ranchi में बादल छाए रहे। वहीं बुधवार को भी मौसम विभाग ने बारिश होने का पूर्वानुमान जारी किया है। झारखंड में उत्कृष्ट विद्यालय का शुभारंभ। cm Hemant सोरेन ने झारखंड को 80 उत्कृष्ट विद्यालयों की सौगात दी है। इस मौके पर Ranchi में cm Hemant सोरेन ने एक और बड़ी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि इस महीने चरणबद्ध तरीके से पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति आरंभ होगी। बता दें, झारखंड में सरकारी स्कूलों के शैक्षणिक गुणवत्ता बढ़ाने के उद्देश्य से cm Hemant सोरेन ने एक बड़ी पहल की है, जिसके तहत निजी स्कूलों के तर्ज पर अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय की शुरुआत की गई। Ranchi में उत्कृष्ट विद्यालय का शुभारंभ करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हम जानते हैं कि विद्यालयों में शिक्षकों की कमी है। इसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने इस महीने चरणबद्ध तरीके से पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति करने का फैसला लिया है, जो आने वाले समय में दिखाई देने लगेगी। मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजधानी Ranchi के जगन्नाथपुर में आदर्श विद्यालय की शुरुआत की है।
मंत्री बन्ना के खिलाफ शिकायतों को लेकर राज्यपाल से मिले सरजू राय। पूर्व मंत्री सरजू राय मंगलवार को राज्य सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के खिलाफ शिकायतों का पुलिंदा लेकर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मिलने पहुंचे। उन्होंने आरोप लगाया है कि गैरकानूनी कार्य करने के बावजूद मंत्री के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। सरजू राय ने आरोप लगाया है कि मंत्री अपने पास प्रतिबंधित पिस्तौल भी रखते हैं। उन्होंने एक महिला के साथ अश्लील वीडियो चैट की है। पुलिस के पास पर्याप्त प्रमाण होने के बावजूद उन पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। उन्होंने कहा है कि जमशेदपुर जिला प्रशासन और राज्य सरकार का रवैया ढुलमुल है। उन्होंने राज्यपाल से अनुरोध किया है कि मुख्यमंत्री को निर्देश दे कि वे स्वास्थ्य मंत्री को अविलंब बर्खास्त करें। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, पिकअप वैन पलटने से तीन की मौत, उनतीस गंभीर रूप से घायल। गुमला जिले के जारी थाना क्षेत्र के जरडा गांव के समीप भीषण सड़क हादसा हुआ है। पिकअप वैन पलटने से तीन लोगों की मौके पर मौत हो गई, जबकि उनतीस लोग घायल हो गए। बताया जा रहा है कि पिकअप वैन में पैंतीस लोग सवार थे। वे शादी समारोह में शामिल होकर वापस घर लौट रहे थे। इसी दौरान सड़क हादसा हो गया। इसमें तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उनतीस लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इनका इलाज भी चल रहा है। मिली जानकारी के अनुसार मृतक व घायल लोग जारी की गोविंदपुर पंचायत स्थित सरंगाड़ी गांव में शादी समारोह में शामिल होने डुमरी थाना के कटारी गांव से आए हुए थे। शादी समारोह में शामिल होने के बाद वापस होने के क्रम में जरडा गांव के समीप सड़क किनारे लगे सिग्नल बोर्ड में गाड़ी ने धक्का मारा और इसके बाद गाड़ी तीन बार पलटी हो गई। समलैंगिक विवाह के मसले को लेकर राष्ट्रपति के नाम राज्यपाल को सौंपा ज्ञापन। समलैंगिक विवाह की मान्यता को लेकर सुप्रीम कोर्ट में चल रहे मामले को लेकर Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मंगलवार को Jharkhand सिविल सोसाइटी के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की और राष्ट्रपति के नाम एक मांग पत्र सौंपा। प्रतिनिधिमंडल ने एलजीबीटीक्यू के विषय में अपनी चिंता से राष्ट्रपति को अवगत कराने को लेकर राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा है। इसमें मुद्दे पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया गया। Jharkhand सिविल सोसाइटी के अनुसार समलैंगिक विवाह भारतीय पारिवारिक व्यवस्था पर कुठाराघात है। किसी भी सूरत में इसकी इजाज़त नहीं दी जाने का अनुरोध किया गया है। बीजेपी के खिलाफ विपक्षी एकजुटता को लेकर Jharkhand में कवायद तेज। Jharkhand में भी बीजेपी को घेरने की तैयारी शुरू हो गई है। आगामी लोकसभा चुनाव में मात देने के लिए रणनीति तैयार की जा रही है। इसी को लेकर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मुलाकात की। बता दें, बीजेपी के खिलाफ विपक्षी एकजुटता को लेकर नीतीश कुमार एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। इसी बाबत मंगलवार को जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह ने Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से मुलाकात की है। हालांकि दोनों भले ही इसे केवल शिष्टाचार वार्ता बताया है, लेकिन राजनीतिक पंडितों को इसके मायने भली भांति पता है। झामुमो ने बीजेपी के खिलाफ विपक्षी एकजुटता को लेकर सहमति पहले ही जता दी थी।
Jharkhand के आठ ठिकानों पर एनआईए की रेड। एनआईए की टीम ने बिहार, Jharkhand सहित देश भर के चौदह स्थानों पर एक साथ छापेमारी की है। इसमें Jharkhand के आठ ठिकाने शामिल हैं। मंगलवार को सुबह में बोकारो जिला में मजदूर संगठन समिति के सदस्यों के घरों पर टीम ने रेड डाली थी। बता दें, Jharkhand, बिहार समेत देश के कई राज्यों में भाकपा माओवादी संगठन को विस्तार देने और देश के खिलाफ साजिश रचने से जुड़े केस में एनआईए ने बिहार, Jharkhand सहित देश भर में चौदह स्थान पर एक साथ छापेमारी की। छापेमारी के दौरान माओवादी संगठन से जुड़े महत्वपूर्ण दस्तावेज, माओवादी साहित्य पत्र, डिजिटल साक्ष्य, मोबाइल और सीडी बरामद किए गए हैं। रांची विश्वविद्यालय का छत्तीसवां दीक्षांत समारोह। रांची विश्वविद्यालय के छत्तीसवें दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया। दीक्षांत समारोह में बतौर मुख्य अतिथि राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन मौजूद रहे। उन्होंने विद्यार्थियों को डिग्री प्रदान की। डिग्री पाकर छात्र छात्राएं काफी खुश दिखी। बता दें कि छत्तीसवें दीक्षांत समारोह में रांची विश्वविद्यालय के उनतीस हजार विद्यार्थियों को डिग्रियां दी गई। दीक्षांत समारोह में पैंसठ विद्यार्थियों को गोल्ड मेडल प्रदान किया गया। बता दें कि छत्तीसवें दीक्षांत समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने छात्रों को कहा है कि आज भले ही वो डिग्री लेकर कॉलेज से अलविदा हो रहे हैं, लेकिन उन्हें संघर्ष लगातार जारी रखना होगा। Jharkhand में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना राज्य सरकार की प्राथमिकता। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand के आदिवासी, दलित, पिछड़े, मजदूर एवं किसान सहित सभी वर्ग समुदाय के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार निरंतर राज्य में शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। उन्होंने कहा है कि आज विशेष रूप से शिक्षा की दिशा में सरकार ने महत्वाकांक्षी कदम उठाया है और यह कदम सरकार की पंचायत तक जाएगी। इसमें सबसे अहम भूमिका शिक्षा विभाग और शिक्षकों का होगा। उन्होंने कहा है कि हम राज्य के गरीब, आदिवासी, दलित, पिछड़े और मजदूर के बच्चों को कैसे बेहतर शिक्षा उपलब्ध करा सके, राज्य में वर्षों से चली आ रही पिछड़ेपन की समस्या को कैसे खत्म करें, इस निमित्त लगातार मंथन करते आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि शिक्षा एक ऐसा शस्त्र है जिसके माध्यम से हर चीज़ हासिल की जा सकती है। धन्यवाद।